बड़कोट रेंज अंतर्गत लालतप्पड़ में जंगली हाथी लगातार किसानों की फसलों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। देर रात भी हाथियों के झुंड ने किसानों की आलू की फसल को पूरी तरह रौंद दिया। जब किसानों ने हाथियों को भगाने की कोशिश की तो हाथियों का झुंड आबादी क्षेत्र की ओर आ गया, जिससे कुछ लोगों को छतों पर चढ़कर अपनी जान बचानी पड़ी। इसी बीच हाथियों द्वारा एक कंपनी की दीवार भी तोड़ दी गई। हाथियों के आबादी क्षेत्र में घुसपैठ को लेकर ग्रामीणों में भारी आक्रोश है और वन विभाग से जंगल किनारे इलेक्ट्रिक फेंसिंग वायर लगाए जाने व खाई खोदे जाने की साथ ही पीड़ित किसानों को उचित मुआवजा दिए जाने की मांग की है।
रात भी हाथी यहाँ पे फैक्ट्री में आया है और हमारे जंगल के किनारे एक गाँव बसा है लाल तप्पड़ वार्ड नंबर तीन। इसमें घरों की बाउंड्रियाँ हाथी द्वारा क्षतिग्रस्त की जा रही हैं और रात भी घरों के भीतर तक हाथी घुस गया था और जो भी लोग थे, जो भगाने वाले थे या इस कंपनी के, इस फैक्ट्री के जो चौकीदार हैं, उन्होंने अपनी जान बचाई, भाग के जान बचाई क्योंकि हाथी पीछे भाग रहे हैं और रात भी छः सात हाथी थे और उनके साथ एक बच्चा भी था। तो मैं यही अनुरोध करूँगा कि वन विभाग से कि यहाँ पे फेंसिंग जो हमारी वो है लाइन वो लगाई जाए और खुदाई की जाए। जो भी है उचित मुआवजा, जो भी यहाँ पे हानि पहुँची है उसके लिए उचित मुआवजा मुआवजा दिया जाए। बच्चों द्वारा जैसे कि हमारे जो माताएं बहनें या ग्रामीण थे वो बड़े सहम गए थे, उन्होंने अपने छतों के ऊपर खड़े होकर अपनी जान बचाई, भाग गए क्योंकि वो हाथी सीधे सूंड उठाकर छतों की तरफ को भी आ रहा था, तो बड़ा मुश्किल हो गया है यहाँ पे रहना। तो मैं अनुरोध करता हूँ कि जो भी नुकसान हुआ है उसके लिए उचित मुआवजा भी दिया जाए और इसके ऊपर जंगली जानवरों के ऊपर काबू पाया जाए।
पे हाथी का आए दिन अतिक्रमण चला रहा है। कई बार अंदर आके भगा भी दिया है, लेकिन वो जो लोग भगाते हैं उनके पीछे भागने को आता है। और रात भी ऐसे ही हुआ, चार पांच हाथी आ गए थे, जिन्होंने उन्होंने भगाने की कोशिश की जो लोग अंदर रहते हैं, लेकिन वो काबू में नहीं आके उन्होंने चार पांच जगहों से बाउंड्री हमारी तोड़ दी है। फसल को आलू का जो फसल लगा है वो सारा बर्बाद कर दिया।